पी क्यू आर पार्टनर थे थ्री टू वन के रेशियो में, इनमें से क्यू ने रिटायरमेंट ले लिया और उसके रिटायरमेंट पर फर्म की गुडविल वैल्यू करी गई रुपीज़ एटीन थाउजेंड। आपसे कहा गया कि आपको एडजस्टमेंट एंट्री पास करनी है by raising goodwill account as well as writing off the goodwill account. ठीक है बच्चों, तो रिटायरमेंट पे जो नॉर्मल आप एडजस्टमेंट एंट्री पास करते हो वो वाली एंट्री पास नहीं करनी है, gaining partner to retiring partner. आपको एंट्री पास करनी है गुडविल अकाउंट रेज करके as well as goodwill account को राइट ऑफ करके। तो ये कैसे किया जाता है मैं बताने जा रहा हूँ बच्चों आप लोगों को। सबसे पहले तो ये जब समझ लीजिए बच्चों, क्योंकि कोई फर्दर इन्फॉर्मेशन नहीं है ऑन क्यूज रिटायरमेंट, तो आप ये मान के चलिए कि जो पी और आर का नया रेशियो है वो थ्री इज टू वन हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अब ये गुडविल अकाउंट रेज कैसे करते हैं और राइट ऑफ कैसे करते हैं, आइए वो देख लेते हैं। गुडविल अकाउंट जो रेज किया जाता है वो in the old ratio of the partners किया जाता है। तो इसकी एंट्री बनती है goodwill account debit to P's capital to Q's capital to R's capital account. अठारह हज़ार को थ्री टू वन के रेशियो में रेज कर दीजिए तो नौ हज़ार, छः हज़ार और तीन हज़ार आ जाएगा। फिर आप गुडविल को राइट ऑफ कर दीजिए। ये राइट ऑफ करने वाला काम न्यू रेशियो में करना है ऑफ पी एंड आर, इसमें क्यू शामिल नहीं होगा। और एंट्री बन जाएगी P's capital account debit, R's capital account debit to goodwill account. Clear बच्चों? एटीन थाउजेंड को थ्री स्टोन में बांटेंगे तो थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पी का आ जाएगा, फोर्टी फाइव हंड्रेड आर का आ जाएगा और गुडविल अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा। तो गुडविल अकाउंट यहाँ पर ओपन हुआ और यहाँ पर साथ साथ क्लोज हो गया। ठीक है, इसका इन दोनों एंट्रीज का नेट इफेक्ट यही निकल कर आएगा जो आप सिंगल एडजस्टमेंट एंट्री पास करते थे gaining partner to sacrificing partner. आप नोटिस करेंगे तो पी अल्टीमेटली डेबिट हो रहा है साढ़े चार हज़ार से, क्यू अल्टीमेटली डेबिट हो रहा है डेढ़ हज़ार से और आर, सॉरी क्यू नहीं, आर डेबिट हो रहा है डेढ़ हज़ार से और क्यू क्रेडिट हो रहा है छः हज़ार से। तो इन दोनों एंट्री का नेट इफेक्ट, नेट इफेक्ट वही होगा जो सिंगल एडजस्टमेंट एंट्री का हुआ करता है। ठीक है बच्चों, इस पॉइंट को समझाने के लिए मैंने क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का एक पॉइंट यूज लिया करा है। Question number thirty four, not thirty four, question number twenty four of CBSE sample paper 2023 released by the CBSE board for the board examination 2023। उम्मीद करता हूं कि बच्चों आपको ये एडजस्टमेंट समझ में आया होगा। थैंक यू बच्चों।